हलो मेरे प्यारे बच्चों कोश्चन नमबर 16 लाया हूँ exercise 6.3 का खतम करते हैं आज इस exercise को ठीक है मैं last question of exercise 6.3 और एक चीज और बताना चाहता हूँ कि ये आकरी question जरूर है पर ऐसा मत समझना कि चाप्टर खतम या concept खतम ये concept आगे भी 6.45 में use हो सकते हैं so don't forget to subscribe, like, share, comment ठीक है ओके और अब अपन शुरू करते हैं if AD and PM are the medians of triangle ABC and PQR बनाएए भीया ABC and PQR चलो लो ये हो गया अरे यार इंक बह गई इसमें इंक चलो ये हो गया बच्चों A B C इस ABC का median AD है मैं A top pace लिए रखता हूँ median उपर से नीचे आता हुआ better लगता है ना इसलिए A top पे रखो आख तो ये हो गया AD और median का क्या काम बच्चों सबको पता है this is equal to this medium base को दो equal parts में divide कर देती है, bisect कर देती है अब बच्चों दूसरा triangle है PQR चलो भई ये PQR बना देते हैं let's make PQR ठीक है this is P top से QR और जब P से अब आप PM बनाएंगे ना median वो बच्चों QR पे गिरेगी ठीक है so this is M और बच्चों ये भी इस base को दो equal parts में split कर देगा, divide कर देगा चाहो तो आप लिख भी सकते हो के BD becomes equal to CD है ना या फिर आप ये भी लिख सकते हो के ये दोनो BC के half है है ना BD और CD दोनों आदे आदे हैं BC के इधर भी लिख सकते हैं बच्चों पर QM equal RM है ना QM RM equal है और दोनों को we can write QR का half भाईया ये भी QR का आदा ये भी QR का आदा ठीक है लिख दिया आप देखते हैं आगे काम आता कि नहीं आता बच्चों हमें दो ट्राइंगल सिमिलर भी दिये हैं और सिमिलर देते ही साथ हमें आपको बताया था कि अगर ट्राइंगल सिमिलर हो तो बच्चों हमें क्या-क्या चीज़े मिल जाती हैं तो ABC is similar to triangle P, Q, R बच्चों राइट ये हमें given है और बच्चों इस given के वज़े से हमें 6 चीज़े मिल गई क्या angles equal हो जाते हैं बच्चों सबको पता है कि जब दो ट्राइंगल हमें similar दिये हो या दो ट्राइंगल हम similar करा दें तो बच्चों angles are actually equal in that condition we will say ABC का पूरा angle है पूरा angle P equal तो we will write angle A equal to angle P इसकी बदोलत लिख रहा है पने इसकी वज़े से ठीक है comma फिर क्या equal हो जाएगा angle B equal angle Q so let us say angle B is equal to angle Q comma तीसरी चीज़ क्या है angle C equal angle R let us say angle C is equal to angle R बच्चों लो भाईया ये angle equal ये angles equal ये angles equal ये angles equal this whole A equal whole P, B equal Q, C equal R लिख दिया sides का क्या होता, sides equal नहीं होते हैं कि आप लिख दो A, B equal P, Q no, A, B upon P, Q will be equal to है ना sides का ratio equal होता A, B upon A, B upon P, Q क्योंकि triangle similar है तो ये चीज़े हमें मिल जाती है is equal to B, C upon Q, R B, C upon Q, R is equal to A, C upon P, R A, C upon P, R भाईया ये इस line से हमें ये तीन चीज़े मिल जाती है और ये चीज़े मिल गई जाती है तो आपको ये वाला triangle activate होता नजर आ रहा होगा और ये triangle activate नजर आ रहा होगा ना ये part नहीं है काम का, ये part नहीं है अगर ये proof करना है आपको तो बच्चों basically हमें इन दो triangles को अलग बनाना चाहिए कि हाँ ये हमारी जो proving है जो हमें show करना है जैसे हमें जो दिखाना है उसके हिसाब से तो हमें पूरे-पूरे triangles ये पूरे-पूरे की जरूरत नहीं है क्या show करना है AB upon PQ is equal to AD upon PM ये show करना है न तो इसके लिए बच्चों जो activating triangles है वो है ABDPQM चलो बना लेते हैं triangle this is बच्चों A, B, B ठीक है और यहां बना लेते हैं P, Q, M ओके चलो लेओ भी है this is P, Q, M बच्चों this is P, this is Q, this is M, राइट अब बच्चों हमने angle B equal angle Q को और से देखो B angle equal Q है न तो हम B angle Q यहां mark कर लेंगे क्योंकि हमारी काम का है यहां अपने help कर सकता है यह है न सिमिलारिटी प्रूफ करनी पड़ेगी न अपन को इधर तो अपन यहां पर लिख लेते हैं कि हाँ भाईया सर यह help करेगा अपनी तो इधर angle बना लिए अच्छा सुनना मेरी बात बच्चो गौर से इस line से जो अपन के पास आई है इस से इसको equation 1 मान लेते हैं let us see equation 1 बच्चो ab upon p q काम का है लिख लो ab upon p q काम का है लिख लिया ठीक है बच्चो बहुत गौर से देखना ab upon p q काम का है लिख लिया बच्चो D कहां गया यार ओके D है यह P नहीं है This is D AD upon PM यह तो D I नहीं है अपन को यह तो proof करना है तो छोड़ो इसको तो अपन लहीं नहीं सकते बच्चों गौर से देखना अपनने AB upon P Q उठाया अपन अब उठाएंगे BC upon QR उठाओ ज़रा BC upon QR BC upon QR अभी आप इसको देखो ही नहीं यह अपनने क्या कर रहा है यह अपनने by equation 1 उठाया है सिर्व अपनने सिर्व अपनने से pick किया बच्चों क्या मैं BC को और से देखना AB upon P Q में मैं एक change कर रहा हूँ BC के आगे मैं half लगा रहा हूँ half BC अब आपको के सर आपने कैसे अपने मन से लगा दिया बच्चों अगर मैं यहां half लगा रहा हूँ तो मैं यहां भी half लगाऊंगा half QR है ना upper और lower denominator और numerator दोनों में मैंने half लगाया उसका reason है बच्चों मुझे यहां BC नहीं दिख रही है मुझे यहां QR नहीं दिख रहा है पर मुझे BD चाहिए बच्चो BD BC का आधा है देखो गौर से अगर मैं कहूँ BD is equal to क्या है BC का तो आपको सर बी सी का half है बच्चों इसको वहां ले जाओ तो यह BC upon 2 लिखा मैंने BD को देखो BD की जगा BC की जगा हाफ BC सुनो सुनो हाफ BC लिखा BC के पहले मैंने बस हाफ लगा दिया QR के पहले मैंने हाफ लगा दिया इससे हुआ क्या बच्चों इससे ये portion हमारा हमारे question को प्रूफ करने लायक बन जाएगा कैसे देखो AB upon BQ मैं दुबारा लिखता हूं उसको बच्चों हाफ BC इस BC का आधा CD भी है इस BC का आधा BD भी है इस BC का आधा CD भी है और BD भी है पर मुझे CD का कोई काम नहीं है मैं BD लिखूंगा So I will write BD upon बच्चों इस हाफ QR का इस पूरे QR का हाफ MR भी है और QM भी है मैं तो QM लिखूंगा मुझे QM से काम है और बच्चों जब ये portion equal आ जाए this upon this this upon this equal आ गया this upon this is equal to this BD upon QM आ गया उसके बाद बच्चों angle B equal angle Q अपन अल्रेडी लिखी चुके हैं उपर देखो B angle Q equal लिखी चुके हैं तो बच्चों ये दोनों triangle तो होगा similar है ना we can write therefore triangle ABD ABD is similar to triangle PQM PQM अब बच्चों आप कहोगे सर proving तो फिर भी नहीं आई अब आ सकती है बच्चों जब आपने this upon this दिया था ये BC पूरी BC upon QR पूरा QR दिया था उसमें अपनने क्या करा अपने BC और QR से हाफ हाफ लगा दिया आगे लगा सकते है बच्चों कोई इशू नहीं है अब BC के आगे अगे हाफ लगा रहे तो QR के आगे भी हाफ लगा दो dividing by 2 भी बोल सकते हैं हाफ BC बच्चो BD है देखो हाफ BC BD है median की वज़े से हाफ QR QM है बच्चों है ना तो हमने QR की जगा हाफ QR की जगा QM लग दिया हाफ BC की जगा BD लग दिया इतने portion और इतने portion की वज़े से ये दोनों हो गाए by side angle side rule है ना side angle side rule की वज़े से हो गाए और बच्चों आप सभी को पता है कि जब हमारे दो ट्राइंगिल congruent sorry similar हो जाते हैं तब हम AB upon PQ को AB upon PQ को equal बोल सकते हैं AD upon PM के is equal to AD upon PM के और हम इसको भी बोल सकते हैं BD upon QM भी बोल सकते हैं is equal to BD upon QM क्यों बोल सकते हैं क्योंकि जब दो ट्राइंगिल कौन सिमिलर हो जाते हैं तो उनके sides के ratios equal होते पर हमारा requirement इतना है ये है हमारी proving तो we will write hence proved आप इसके बाद ये portion लिख लेना side में ठीक है मतलब इसके बाद इस पूरे के बाद बच्चों मैं यहां लिख दे रहा हूँ आप लिखोगे AB upon PQ is equal to AD upon PM इतना portion ये तीनों तो लिख नहीं पढ़ेंगे आपको क्योंकि इस similarity के बाद ही तो आपने ये लिखा similarity के बाद ही तो आपने ये लिखा कि sides का तीनों का ratio equal होता है फिर आपने इतना portion उठा लिया क्योंकि इतना ही portion अपनको proof करने था last में लिख देना hands-proved बच्चो ठीक है you can write hands-proved in last ये ऐसा नहीं है कि बीच में लिख दिया मैंने उदो space दिख रहा था इसलिए लिख दिया let us move on to 6.4 now but don't forget to subscribe, like, comment वेटा sequence ने पढ़ा करो sequence में समझा करो we will meet in next video 6.4 के साथ till then happy learning don't forget to subscribe, share and like